इतने बड़े नुकसान के सदमे से तो लोग वैसे ही मर जाते हैं।
हम्म सदमा तो वाकई मौत लाने वाला था, लेकिन वो कहते हैं ना, मौत का एक वक्त मुकर्रर होता है, जिसकी लिखी होती है उसकी आ जाती है। मैं अपने कमरे से चीज उठा लेती हूँ।
ऑफ कोर्स जान, जाओ तुम सामान निकाल लो, मुझे भी अपनी पैकिंग करनी है।
तुम जाओ, मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ। राहिल, ये आज यहाँ से वापस नहीं जा सकती, इसका काम तमाम कर दो, हम इकट्ठे लाहौर चले जाएंगे फिर।
पागल हो गई हो क्या तुम? दिमाग खराब हो गया इतनी जल्दी? हाँ, सब्र करो आराम से
राहिल, मैं जल्दबाजी नहीं करी हूँ, मैं वक्त पे फैसला करी हूँ, और तुम्हें पता है मैं जज्बात में कोई फैसला नहीं लेती। तुम इसको देखो, मैं चाय बना कर लाती हूँ।
जाओ। हाँ हेलो, मेरी बात गौर से सुनो, दो टिकट्स चाहिए मुझे लाहौर के लिए, अर्जेंटली बुक करो, ओके? जल्दी। विनी मेरी जान, विनी, विनी तुम पैकिंग करो, मैं वॉशरूम से होकर आता।
बीनी, चाय पी लो।
तुमने इतनी खामखा तकल्लुफ की, मुझे तो सिर्फ चाय की तलब हो रही थी।
तुम मजीद अपनी मॉम की तरफ रुकोगी?
हम्म मॉम डैड परेशान है, जल्दी वापस नहीं आ पाऊंगी, इसीलिए मैंने सोचा कि आके कपड़े ले जाऊं।
अच्छा बीनी, चाय ठंडी हो रही है तो मजा नहीं आएगा, अभी पी लो।
या thank you, मैं पी लेती हूँ।
विनी तुम कब तक रहोगी?
जब तक तुम कहोगे।
मैं तो चाहता हूँ कि तुम जाओ ही ना।
मजबूरी है, वरना मैं बिल्कुल नहीं चाहती अपना घर छोड़ के जाना। मगर तुम फिक्र नहीं करो, तुम जब लाहौर से वापस आओगे मुझे अपने पास पाओगे।
डेफिनेटली।
हम्म अरे I am so sorry, ये तो चाय तुम्हारी थी।
It's okay, तुम पी लो, मेरा वैसे भी मूड नहीं है चाय पीने का। बबली चाय अच्छी बनाती है।
हम्म बबली तो चाय मास्टर।
ये तो है। खैर उसका क्या हुआ, वो जो अकाउंटेंट काफी टाइम से गायब हुआ हुआ है, बात हुई उससे?
हाँ, वो पुलिस उसे ढूंढ रही है, बल्कि मैंने भी अपने बंदे लगाए हुए हैं। बहुत जल्दी पकड़ा जाएगा, बचेगा नहीं।
सही कह रहे हो, जो भी इस फ्रॉड में मुलव्विस है बच नहीं सकेगा।
बिनी, वो तुम आज रात को बिल्कुल मत जाना।
नहीं जाऊंगी, मैं पैकिंग कर लूं?
हम्म प्लीज श्योर। मैं थक गया हूँ, थोड़ा सा रेस्ट कर लेता हूँ।
राहिल आओ,
राहिल सो गया, इसको तो अपने दोस्त की तरफ जाना था।
आज ही कहीं नहीं जा रहा, तुम फिक्र नहीं करो, तुम जाओ, तुम आराम करो।
बीवी को देखकर सब कुछ भूल गया, मगर जानता है मैं भी माफ करने वालों में से नहीं हूँ। सुबह होने तक तुम्हें अगले जहान में पहुंचा दूंगी, तो तुम्हारा ये नखरा और अकड़ सब खाक में मिल जाएगी।
चाय पी ली तुमने?
हाँ, thank you. बहुत दिन से सुस्त और निढाल और सोती ही जा रही हूँ।
मेरी जान, अच्छा है ना तुम रेस्ट करो।
नहीं नहीं, आज लाजमी मुझे ऑफिस जाना है।
अब इस हालत में तुम ऑफिस कैसे जाओगी? मैं हूँ, खुद ही संभाल लूंगा ऑफिस।
बहुत कर लिया रेस्ट, बीमार नहीं हूँ मैं।
मेरी जान, किसने कहा तुम बीमार नहीं हो? अपनी हालत देखो सर, बिल्कुल बीमार लग रही हो तुम। और ऑफिस मैं हूँ, खुद ही संभाल लूंगा। तुम आराम ही करती रहो। मेरे बस में हो तो तुम्हें पूरा दिन सुलाता। बीनी, बीनी तुम सो जाओ। बीनी सब ठीक हो जाएगा। बीनी।
डैड आए थे,
हम्म
मुझे उठाया क्यों नहीं?
मेरी जान, तुम रेस्ट कर रही थी, तुम्हें कैसे डिस्टर्ब करता मैं? बल्कि डैड ने भी मुझे मना किया था तुम्हें उठाने से, इसलिए नहीं उठाया।
ये पिस्टल तुम्हारे पास क्या कर रही है?
मेरी जान सेफ्टी के लिए ये।
तुम्हें खतरा है किसी से?
हम्म हाँ, तुमसे मजाक कर रहा हूँ। देखो, अमीर लोगों के सौ दोस्त होते हैं, हजार दुश्मन। कभी भी किसी की नीयत बदल सकती है। सेफ्टी के लिए।
जो भी है ये बहुत खतरनाक खिलौना है, दूर करो इसे मुझसे, डर लग रहा है मुझे इससे।
डर? बिनी मेरी जान, तुम एक बहादुर शख्स की बीवी, बहादुर बनो, डरपोक मत बनो। चलो मैं तुम्हें ये आज चलाना सिखा।
मुझे नहीं सीखना, मुझे इसे सीखने की जरूरत नहीं है, तुम मेरे पास हो, नहीं है जरूरत सीखने की मुझे।
अरे मेरी जान, इसकी ज़रूरत कभी भी पड़ सकती है और किसी भी वक्त, तो चलाना तो सिखाना ज़रूरी है। दो अपने दोनों हाथ दो, एक इजी, इसे यूं लोड करना है, ओके? और इस तरीके से तानते हैं आराम से। ये ट्रिगर पे उंगली दबाओगी और ट्रिगर दबा, बंदा खल्लास।
आज बाबा मेरी वजह से दिवालिया हो गए। मैं उनका जवान जान बेटा माजूर बनकर इस कमरे में छुपा रहता हूं और वो वो दूसरों पर डिपेंड करते हैं। मैं बिल्कुल बिल्कुल बेकार निकम्मा हूं। बाबा इस बुढ़ापे में भी काम कर रहे हैं और मैं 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 जिंदा क्यों हूं? मुझे तो मुझे तो मर जाना चाहिए। मैं तो बोझ हूं अपने वालिदैन पर, सब पर। मैं किसी का सहारा नहीं बन सकता, किसी का सहारा नहीं बन सकता। मैं बोझ हूं, मैं बोझ हूं। मुझे मुझे जिंदा रहने का भी कोई हक नहीं है। मैं बोझ नहीं बनना चाहता, मैं बोझ नहीं बनना चाहता, मैं बोझ नहीं बनना चाहता, किसी पर बोझ नहीं हूं, बोझ नहीं हूं मैं।
वलीद बाबा,
आ, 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 आ,
अरे वलीद साहब, अरे क्या करते हैं?
आ,
मुझे आवाज देनी होती, क्यों करते हैं ऐसा? अरे एक मिनट, एक
क्यों बुला लेता मैं आपको? मैं बोझ हूं सब पर। नहीं बनना मुझे किसी के ऊपर बोझ, नहीं बनना मुझे बोझ, नहीं बनना मुझे किसी के ऊपर। मैं किसी के लिए अहम नहीं हूं।
बाबा, किसने कहा आप किसी के लिए अहम नहीं है? आप बहुत अहम हैं, आप पढ़े लिखे हैं, काबिल हैं, लायक हैं। अरे सिर्फ टांगे ही तो काम नहीं कर रही, अरे दिमाग तो काम कर रहा है ना साहब। आप इस दिमाग को इस्तेमाल करके दुनिया फतह कर सकते हैं साहब। साहब ये मायूसी और नाउमीदी की बातों से बाहर निकल आए साहब। साहब आप अपने बाप का वाहिद सहारा है।
मैं किसी का सहारा नहीं हूँ, किसी का सहारा नहीं हूं, मैं बोझ हूं, बोझ।
अरे साहब, आपने कौन से गलियों में चौकीदारी करनी है या खेत में हल चलाने हैं? अरे अल्लाह ताला ने आपके हाथ, कान, दिमाग, आंखें सब सलामत रखी है। अरे आप बड़े साहब का सहारा बड़े साहब, इस वक्त उनको आपकी बहुत सख्त जरूरत। यही वक्त है खुद को साबित करने का साहब, हिम्मत करने का और दुनिया को दिखा देने का कि आप ज़हीर साहब की हिम्मत और ताकत है। बड़े साहब बहुत परेशान है साहब, उन्हें आपकी सख्त जरूरत है साहब। हिम्मत पकड़े साहब, खड़े हो जाए, खड़े हो जाए साहब।
राहील दरवाजा खोलो, राहील, राहील दरवाजा खोलो, मैं कह रही हूँ। राहील दरवाजा खोलो, राहील दरवाजा खोलो। कहाँ है ये चुड़ैल? बीनी, बीनी कहाँ हो तुम? आज तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, आज तो मेरे हाथ से नहीं बचोगी। बीनी कहाँ तुम? और ये राहील अभी तक सो रहा है। कुत्ते उठो, उठो, खड़े हो। देखो बीनी कहाँ चली गई है। उठो राहील, होश में आओ, बीनी नहीं है यहाँ पर। इसने से नहीं उठना। राहील उठो, खड़े हो, बीनी को ढूंढो। ये चुड़ैल मुझसे आज नहीं बचेगी। उठो, होश में आओ, उठो, खड़े हो। बीनी पता नहीं कहाँ चली गई है। उठो, खड़े हो, उठो।
क्या हो गया है ये?
जिसको बेहोश होना था वो तो हुई नहीं, तुम बेहोश हो गए हो। राहील होश में आओ, उसको ढूंढो, देखो बीनी कहाँ चली गई है। आज तो मैं इसको नहीं छोड़ूंगी, आज इसको मैं जान से मार के इसके खून से अपने Inteqam की आग बुझाऊंगी।
बिनी, बिनी मेरी जान, किधर हो तुम?
बीनी चुड़ैल कहाँ हो तुम? बेड के नीचे हो, कहाँ हो? मुझे समझ नहीं आ रही कहाँ गई है ये।
बिनी,
यहाँ है वो। क्या समझते हो तुम खुद को, हाँ, कि तुम मुझसे बच जाओगी? ना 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 बीनी, तुम मुझसे नहीं बच सकती। आज तक मुझसे कोई नहीं बच के जा सका। क्यों राहील, बताओ इसको।
बिल्कुल सही कह रही हो तुम बिनी। You know what, तुम मेरी पांचवी बीवी। तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारा सारा पैसा मेरा और इसका हो।
नहीं, तुम तो मुझसे मोहब्बत करते हो राहिल, मैं तो तुम्हारी पहली और आखिरी मोहब्बत हूँ ना।
ये तो ये बात हर अमीरजादी और बेवकूफ लड़की से करता है, क्योंकि इसकी पहली और आखिरी मोहब्बत सिर्फ मैं हूँ, बेवकूफ लड़की।
मुझे क्यों मारना चाहते हो तुम लोग?
क्योंकि तुम्हारे बाप के करोड़ों रुपए और फ्लैट हमारे पेट में जा चुके हैं, समझ आई तुम्हें? और अब तुम्हें जिंदा छोड़ना मौत को दावत देना जैसा है। और वैसे भी हम अपना कोई भी निशान पीछे नहीं छोड़ते, आज यहाँ और कल किसी और शहर में।
मेरे डैड को धोखा दिया, मुझे मुझे धोखा दिया।
तुम्हारे घर में आज तक जो भी हुआ है ना बीनी, वो सब हमने किया है। तुम्हारे ऑफिस में जो आग लगी थी वो भी हमने लगाई थी, और तुम्हारी Uroosa खुशनसीब थी जो बच गई। और आज तुम्हारा भाई जिस हाल में है ना, उसके जिम्मेदार भी मैं और राहील है।
हे हे कहानियां मत सुना, मार इसको, मार!
क्या हुआ है ज़हीर, आप अभी तक सोए नहीं हैं?
बस नींद नहीं आ रही, ऐसी घबराहट हो रही है, दिल परेशान हो रहा है, पता नहीं क्यों।
आप इतना खुद को परेशान क्यों करते हैं? पैसे तो थे, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह फिर आ जाएंगे। अपने आप को संभालें, बहादुर बने।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मुझे पैसों की कोई परवाह नहीं है, बस अजीब सी घबराहट है। मैं वलीद को देख कर आता।
मैं देख कर आई हूँ अभी, ठीक है।
और बीनी वो ठीक है?
बीनी भी बिल्कुल ठीक है, कल सुबह आ रही है। आज राहील ने उसको बुलाया था और उसने कुछ सामान उठाना था। माशाल्लाह हमारी बेटी इतनी बहादुर है, उसने कहा कि मैं पता करवाऊंगी ये वारदात किसने करवाई और क्यों। और आपको तो बीनी का पता है ना, वो करवा भी देगी।
हम्म।
बस आप टेंशन ना लें, मुझे फिक्र होती है आपकी।
बिने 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 नहीं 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 बिने, मैं
मेरे करीब नहीं आना।
देखो देखो, ये खिलौना नहीं है, ये असली गन है और तुम्हें चलाने नहीं आती। लाओ।
खबरदार, खबरदार मेरे करीब मत आना, खबरदार मेरे करीब मत आना। धोखेबाज, मुझे धोखा दिया, मेरे डैड को धोखा दिया, मेरे भाई को बिस्तर में ले आए। नहीं छोड़ूंगी तुम लोगों को,
नहीं
पागल औरत, शराफत गन मुझे दो वरना मैं तुम्हें मार दूंगी।
नहीं छोड़ूंगी तुम लोगों को। मैं अभी पुलिस को बुलाती हूँ।
हे बिने!
राहिल, राहिल उठो, राहिल, राहिल उठो, तुम्हें कुछ नहीं हो सकता। राहिल, चुड़ैल, तूने मेरे राहिल को मार दिया, आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी।
नहीं मारा, नहीं मारा।
हेलो जी, कौन साहब बोल रहे हैं? जी मैं उनका फादर बात कर रहा हूँ। क्या? Oh my God,
क्या हुआ है?
नहीं
क्या हुआ है मेरी बीनी को?
हाय मोहसिन, कितना शानदार घर है, देखो तो जरा, ये देखो। हाय, मैं तो ना यहाँ बहुत ही शानदार सी दावत रखूंगी, सबको जलाऊंगी, सबको पता चले कि साइमा ने घर लिया है।
अरे क्या जरूरत है शोबाजी करने की, सब्र शुक्र करो बस।
क्यों भाई, मुझसे अपना सब्र नहीं होता, और वैसे भी सबको बताऊंगी नहीं तो पता कैसे चलेगा।
खुदा का वास्ता था, अभी इस घर की ना मैंने पूरी पेमेंट नहीं की है, तो राणा साहब का भला हो कि उन्होंने मेरे मुंह पे ये सारा फर्नीचर छोड़ दिया। तो प्लीज इतना शो ऑफ ना करो खुदा के लिए।
हाँ तो कर देंगे सारी पेमेंट, और वैसे भी सबको पता चलना चाहिए कि हमने घर लिया है, और कैसे पता चलेगा जब तक दावत नहीं करेंगे। और, और देखो तो जरा, हाँ मोहसिन ये देखो, इधर आओ इधर आओ, ये ये वाला जो कमरा है ना हम Uroosa के लिए रख लेंगे, सही है? जब वो आया करेगी ना तो उसे यहीं ठहराया करेंगे। अब उस बेचारी को तो उसके ससुराल वालों ने घर से निकाल दिया, तो उसके पास भी तो कोई जगह होनी चाहिए ना। और शहजाद तो है ही कमीना, उसे इतनी बातें जो सुनाता है।
उस बेचारी की बेबसी का क्यों मजाक उड़ा रही है?
हरगिज नहीं, मैं तो उसका एहसास कर रही हूँ, बहन है मेरी, मैं नहीं एहसास करूंगी तो और कौन करेगा। कितना बड़ा लाउंज है ना मोहसिन, यहाँ यहाँ पे ना हम एक्वेरियम रखेंगे, ठीक है?
तुम और तुम्हारी ख्वाहिशात।
क्या हो गया है मोहसिन, अब मेरा घर है तो मैं उसे अपने तरीके से सजाऊंगी ना।
हम्म और इन सब चीजों के लिए पैसे कहाँ से आएंगे?
वहीं से जहां से ये घर आया है। अब देखो मेरी जान, हिम्मत पकड़ी है ना तो हौसला करो, और तीन चार ना बड़ी आसामियों से पैसे पकड़ लो, फिर चाहे तौबा कर लेना भाई।
तुम मुझे तौबा करने का मौका दे रही हो? बिल्कुल भी नहीं, बल्कि तुम तो चाहती हो कि मैं जेल चला जाऊं, जितनी तुम्हारी हवस और लालच है। देखो सब्र करो, वरना सब कुछ खत्म हो जाएगा, भुगतना पड़ेगा हमें।
हरगिज नहीं। तुम्हें पता है जब जब तुम पैसे लेके आते हो ना, सबसे पहले मैं सदका और खैरात करती हूँ, शुक्राने के नफल अदा करती हूँ और अल्लाह का इतना शुक्र अदा करती हूँ कि या अल्लाह पाक तूने बचा लिया, बस तू बचाए रखना। तो फिक्र क्यों करते हो ना जान, मैं हूँ। चलो आप ऊपर देख के आते हैं, आ जाओ
अरे यही तो टेंशन है कि तुम हो मेरे साथ।
आ जाओ ना, आ जाओ ऊपर देखते।
हाँ।
मैं तुम्हें ख़त्म नहीं होने दूंगा Uroosa, क्योंकि वलीद की सांसें Uroosa की सांसों के साथ जुड़ गई हैं। अब जीना और मरना साथ होगा। यकीन है ना मुझ पर? अभी से थक गई, अभी से हार मान ली। Uroosa अभी तो बहुत सफर बाकी है जिंदगी का।
वलीद, मैं बहुत कमजोर हूँ और इतने तवील इम्तिहान के लिए कहाँ से लाऊं हिम्मत जो मेरी बर्दाश्त से ज्यादा दर्दनाक है।
Uroosa इस इम्तिहान में मैं तुम्हारे साथ हूँ। हर कदम पर मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। पता है तुम्हें तकलीफ होती है ना तो मुझे भी तकलीफ होती है। मैं चाह कर भी तुम्हें कभी किसी अजियत में नहीं डाल सकता।
और भाई नौकरी मिली या आज भी कटी पतंग की तरह डोलती हुई वापस आ गई हो? इस खामोशी को इनकार समझूं मैं?
मैं कोशिश कर रही हूँ भाभी,
अरे वो क्या नाम था तुम्हारी दोस्त का, जोया, तुम उससे बात क्यों नहीं करती? जहां पहले नौकरी करती थी वहीं पे कर लो, क्या बुराई है?
पॉसिबल नहीं है। उन लोगों ने मेरी सीट पर किसी और को अपॉइंट कर दिया। इतना टाइम सीट खाली नहीं रह सकती।
चलो बेटा पानी पियो, उसे सुकून से पानी तो पीने दो कम से कम।
हाँ तो पीले पानी भाई, मैं कौन सा नलके पे हाथ लगा के खड़ी हुई हूँ? एक की जगह दो ग्लास पी ले। पूछना तो मेरा हक है, मैं भी इस घर का फर्द हूँ भाई। अब देखे ना, मैं तो इस बेवकूफ को इतना समझाती थी, लेकिन इसको मेरी बात कभी समझ ही नहीं आई। इतने अमीर कबीर आदमी से शादी करके भी औरत अगर कंगाल हो ना तो उसे बेवकूफ कहते हैं। मैं होती ना मम्मी जी तो मैं इतने पैसे बटोरती, इतने पैसे बटोरती कि मुस्तकबिल में मुझे इसकी तरह दर दर की ठोकरें नहीं खानी पड़ती। वैसे ना शहजाद जी इसके बारे में बिल्कुल ठीक कहते हैं।
नीलो, मेरी Uroosa ऐसी हरगिज नहीं है। उसने सारी जिंदगी सच्चाई और खुददारी से गुजारी है। कभी किसी के बलबूते पर उसने कुछ बनाने की कोशिश नहीं की। जो कुछ भी बनाया अपनी इज्जत, अपना नाम, अपनी मेहनत और ईमानदारी से बनाया है।
मम्मी जी आप ना कभी कभी बहुत हंसाती हैं। भाई मेहनत और ईमानदारी से इसको सिर्फ तीन चीजें हासिल हुई, जिल्लत, ख्वारी, शर्मिंदगी। और मिला क्या? ठेंगा।
अगर दूसरों के लिए मेरी अना और इज्जत ज़िल्लत, शर्मिंदगी और ख्वारी है तो मुझे फख्र है कि मैंने इतने मुश्किल हालात में भी खुद को गिरने नहीं दिया और बहुत जल्द बहुत जल्द ऊपर वाला मुझे सुरखरू कर देगा तो लोगों को मालूम होगा कि इज्जत कमाना कितना मुश्किल और जिल्लत कमाना कितना आसान है।
हमें आपसे पूरी हमदर्दी है ज़हीर साहब, मगर कत्ल एक बहुत बड़ा जुर्म है और आपकी बेटी ने तो दो लोगों का कत्ल किया है। मेरा तो मशवरा आपको यह है कि आप कोई तगड़ा और काबिल वकील करें, कम से कम मुजरिम फांसी से तो बच जाएगा।
देखिए जनाब, मेरी बेटी ने तो अपने बचाव में फायर किया था ना, अगर वो ऐसा ना करती तो वो दोनों तो मार देते जान से उसे।
आपकी ये बात इन्वेस्टिगेशन में फेवर कर सकती है। इसके अलावा लड़का और लड़की के खून में मंशियात के अज्जा पाए गए हैं। इससे साबित होता है कि वो किस कमाश के थे। लेकिन फिर भी इन्वेस्टिगेशन तो बनती है ना सर जी।
अब बस मेरी बेटी के साथ बहुत ज्यादती हुई है सर, वो मासूम है, आप जो कहेंगे वो मैं करने को तैयार हूँ।
देखिए, हम तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे ज़हीर साहब, आप भी अपनी जरा सी कोशिश कर लें।
अब हाँ, वो मैं ये कह रहा था आपसे कि मैं आपको बहुत जल्द रकम पहुंचा दूंगा, दो तीन दिन लगेंगे।
<laughs> कोई बात नहीं, आप बेशक चार से पांच दिन ले लें, हम हैं ना, आप कोई फिक्र ना करें। तो अब हम इजाजत चाहते हैं, चलिए।
जी मेहरबानी।
डैड, मैं राहिल से ही शादी करूंगी और ये मेरा आखिरी फैसला है। डैड, जिंदगी मुझे गुजारनी है, आपको क्या प्रॉब्लम है?
तुमसे मोहब्बत ना होती ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन मैं बेहिस और संगदिल बाप नहीं हूँ। ये शादी तुम्हें जितना रुलाएगी ना, वो सब कुछ मैंने तुम पे वाज़े कर दिया।
डैड, फॉर गॉड सेक, मैं राहिल के साथ खुश रहूंगी। मुझे राहिल पसंद है, राहिल जैसा भी है जो भी है मुझे पसंद है, जिंदगी मैंने उसके साथ गुजारनी है। डैड, अगर अपनी जिद पे अटके रहे ना आप, तो मैं भी कोर्ट मैरिज कर लूंगी। अब आप देख लें, इज्जत बचानी है यही को।